नमस्कार वेब दुनिया नियूज में आप सभी का स्वागत है और नज़र डालते हैं आज की मुख्य खबरों पर दिल्ली में लगे पोस्टर केजरिवाल को बताया हिटलर दिल्ली के मुख्य मंतरी अर्विन केजरिवाल की मुश्किले कम होने का नाम ही नहीं ले रही योगेंद्र यादव और प्रशान भूशन से अभी उन्होंने पीछा चुड़ाया ही था कि उनके खिलाफ पोस्टर वार शुरू हो गया है पोस्टर में नीचे योगेंद्र यादव प्रशान भूशन लोगपाल रामदास अजित जह राकेश सिन्ना प्रोफेसर आनन कुमार का नाम लिखा है और इनके नाम के आगे निश्कासित लिखा हुआ है इनके नीचे अंग्रेजी में लिखा गया है मेनी मौर इनक्यू यानी अभी कई कतार में हैं फिर हैल हिटलर लिखा गया है किसान की मोत पर कलेक्टर का विवादास पत बयान किसान की अत्मत्य के मामले में मध्यप्रदेश के भीन के कलेक्टर मदुकर आगने के उस बयान पर बवाल मज गया है जिसमें उन्होंने किसान की मौत के लिए उसे खुद ही जिम्मेदार बताते हुए कहां कि पाच छोरी और एक छोरा पालने में तो उसके प्राण निकलेंगे ही कॉंग्रेस में तर डॉक्टर गोविन सीहने मीडिया के सामने एक आडियो टेप भी जारी किया जिसमें किसानों की मौत के बाद भीन कलेक्टर गंदी भाषा का इस्तमाल करते हुए सुनाई दे रहे है कलेक्टर ने किसानों की मौत के बाद कहां था कि वे पाच पाच छेचे बच्चे पैदा कर लेते हैं डॉक्टर सीह ने कहा कि भिंड में किसानों की हालत खराब है प्रजासन ने सिर्फ 15 प्रतिशत मुकसान का आकलन किया है किसान बरबाद हो गया है और कलेक्टर गालियां दे रहे है उलेक निये कि एक अप्रिल को बिंड के उम्री में किसान अविलाक सीह ने आत्मात्या कर ली थी किसान की जेब से पुलिस को एक नोट मिला था जिसमें आत्मात्या की वज़े फसल का खराब होना लिखा था धोनी सबसे धहरिवान कप्तान औस्टरिया के पूर्वा बल्लेबास माईकल हसी ने महेन सिंग धोनी को सबसे धहरिवान कप्तान करार देते हुए कहां कि वाचाहेंगे कि पारी के अंत में चेन्ने सुपर किंग के कप्तान जैसा धहरिय उनके अंदर भी हो मुंबई इंडियन्स के साथ एक सत्र बिताने के बाद ये बल्लेबास IPL आट में एक बार फिर धोनी की टीम का हिस्सा है IPL की वेबसाइट ने हसी के हवाले से कहां मुझे उसकी ताकत पसंद है मैं चाहूंगा कि पारी के अंत में उसके जैसा धहरिय मेरे अंदर भी हो कभी कभी मुझे लगता है कि मेरे अंदर भी यहां है लेकिन मैं आप से कहता हूँ कि मेरे पास इन नहीं है पारी के अंत में धोनी बल्ले से लाजवाब है क्योंकि वो धहरेवयान है और वो सारी रंडिती बना कर रखता है आस्ट्रिलिया के बाय हाथ के इस बल्लेबास का मानना है कि धोनी बड़े लक्ष का पीछा करते हुए हमेशा सकारात्मक रहता है